हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम अनबॉक्स करेंगे हेवल्स का इंस्टेनियो वाटर गीज़र। ये एक instant water geyser है जो करीब दो मिनट में पानी को 90 डिग्री तक गर्म कर देता है। यहाँ इसकी ब्रांडिंग दी गई है। बॉक्स पर इस जगह इसके कुछ की फीचर्स बताए गए हैं। इसमें हमें मिलता है अल्ट्रा थिक स्टेनलेस स्टील का टैंक, जो कि इसको काफ़ी ड्यूरेबल बना देता है। रस्टिंग की कोई प्रॉब्लम नहीं आती। इसे मैंने अमेज़ोन से परचेज़ किया है। तीन लीटर का ये गीज़र कलर चेंजिंग एलईडी के साथ हमें मिलता है, जिस पे हमें two year plus five year की वारंटी मिलती है। Five year warranty inner tank की है और टू ईयर कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी है। बॉक्स के इस साइड पर हमें गीज़र की इलेक्ट्रिकल स्पेसिफिकेशंस दी गई हैं। तीन लीटर का ये गीज़र 220 वोल्ट पर काम करता है और 3000 वोल्ट का है, वन फेज़ एसी पर चलता है। तो चलिए बॉक्स को ओपन करते हैं। बॉक्स ओपन करने पर सबसे पहले ये यूज़र मैनुअल नज़र आता है। छोटा सा मैनुअल है। इसके साथ में हमें ये दो स्क्रूज़ और दो रिविट्स नज़र आ रही हैं गीज़र की फिटिंग के लिए। ये स्टिकर है जो कि स्क्रूज़ की प्लेसिंग के लिए है और ये इसका मैनुअल। इसके सिवा और कुछ नहीं है। हमें बताया गया था कि इसके साथ एक फिटिंग प्लेट मिलेगी, लेकिन यहाँ नज़र नहीं आ रही है। दो ये कंड्यूट पाइप्स मिले हैं। कोई ज़्यादा लेंथ नहीं है, करीब एक मीटर होगी, लेकिन इतनी लेंथ काफ़ी होती है। प्लास्टिक फिटिंग के साथ हैं। क्वालिटी ठीक लग रही है इनकी। और ये वायर, वायर को यहाँ रैप करके इस तरह से बांधा हुआ है। गीज़र को बाहर निकालने के लिए हमें ये वायर खोलना पड़ेगा, तो इसको खोल लेते हैं। वायर की क्वालिटी तो अच्छी है, लेकिन इसमें प्लग लगा हुआ नहीं मिलता है, वो हमें अलग से लगाना पड़ेगा। प्लग ना लगा होने के पीछे एक वजह ये भी हो सकती है कि कई बार लोग बिना गीज़र को फिट किए उसे ऑन कर देते हैं, तो ऑन करते ही उसका एलिमेंट ख़राब हो जाता है, तो शायद इस वजह से कंपनी प्लग लगा कर नहीं देती है।
वजह शायद कुछ और भी हो सकती है, ये बस मेरा अपना लॉजिक है। तो ये हमें गीज़र मिलता है, बहुत ही छोटा सा और हल्का सा गीज़र है, बहुत लाइट वेट है। बॉक्स में अंदर और कुछ नहीं है। ये देखिए कितना छोटा क्यूट सा गीज़र है। इसके फिटिंग पाइप से इसे कंपेयर करके देखते हैं। ये देखिए फिटिंग पाइप के करीब हाफ लेंथ का है ये, तो बहुत ही छोटा सा है। हैंड स्पैन से मेज़र करें तो one and half, one and half hand span की इसकी लेंथ है। वेट में भी ये करीब दो से तीन किलोग्राम का होगा। तो चलिए इसे पैकिंग से बाहर निकालते हैं। ये देखिए पूरी तरह से प्लास्टिक बॉडी में है। यहाँ एलईडी इंडिकेटर दिया गया है जो डुअल कलर में है। अभी आपको सिंगल कलर में दिख रहा है, ऑन करने पर ये डबल कलर में आता है। फिनिशिंग इसकी मुझे कुछ ज़्यादा अच्छी नहीं लगी, बहुत ही रफ प्लास्टिक नज़र आ रही है। यहाँ साइड में स्क्रैचेस भी नज़र आ रहे हैं। बैक साइड में इस जगह देखिए प्लेट फिटिंग के लिए कैविटी दी गई है, पर हमें प्लेट साथ में मिली नहीं है तो हमें इन पॉइंट्स पर ही इसको टांगना पड़ेगा। जो दो हमें पेच मिले हैं उन पर ये इस तरह से टंग जाएगा। हल्का सा गीज़र है तो पेच पर भी इसे कैरी किया जा सकता है, लेकिन प्लेट साथ में दी जानी चाहिए थी। नीचे की तरफ वाटर पाइप्स दिए गए हैं। ब्लू वाला वाटर इनलेट पाइप है जहाँ से कोल्ड वाटर इन होगा, और ये रेड वाला आउटलेट जहाँ से हॉट वाटर बाहर आएगा। ये कनेक्टिंग पाइप्स लगाकर इसे अपने टैप के साथ कनेक्ट किया जाएगा और इस वायर को प्लग इन कर देंगे। सिर्फ इतना ही करना है। इसके साथ हमें ये कुछ सेफ्टी इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं कि इसे बिना फिल किए ऑन ना किया जाए, अदरवाइज़ एलिमेंट ख़राब हो जाएगा। यहाँ कटआउट नॉब दी गई है, इसका क्या यूज़ है मुझे भी नहीं मालूम। और साथ ही यहाँ वार्निंग लिखी है, do not use metallic tools for this knob. बस इतना ही है इस गीज़र में। साइड से भी देखिए पतला सा गीज़र है क्योंकि बहुत कम कैपेसिटी का है।
बहुत ही लाइट वेट गीज़र है ये। तो चलिए इसे फिट करते हैं और देखते हैं कि ये किस तरह से पानी को गर्म करता है। गीज़र के बैक साइड में ये दो पॉइंट्स दिए गए हैं जिस पर गीज़र को हैंग करेंगे। तो हमें दीवार में इन दोनों पॉइंट्स के अकॉर्डिंग दो स्क्रू टाइट करने हैं। डिस्टेंस मेंटेन करने के लिए हमें ये एक स्टिकर दिया गया है गीज़र के साथ, जिससे हम स्क्रू का डिस्टेंस सेट कर सकते हैं कि कितनी दूरी पर हमें स्क्रू लगाने हैं। तो हमने ये दीवार पर स्क्रू लगा लिए हैं ड्रिल करके। अब इस पर गीज़र को हैंग करेंगे। गीज़र को इंस्टॉल करने के लिए कंपनी की तरफ से फ्री सर्विस दी जाती है। तो टेक्नीशियन ने आकर मेरा ये गीज़र टांग दिया है, ये देखिए, और ये कनेक्टिंग पाइप्स को मेन लाइन के साथ कनेक्ट कर दिया है। तो गीज़र कनेक्ट होने के बाद कुछ इस तरह का दिख रहा है। इसको ऑन करने के लिए मैंने प्लग नीचे रखा है ताकि आसानी से ऑन किया जा सके। ऑन करते ही गीज़र में ये ब्लू लाइट ऑन हो जाती है। आपको वीडियो में वाइट दिख रही होगी, लेकिन एक्चुअल में ये ब्लू कलर में है। थोड़ी देर ये ब्लू रहेगी, पानी बहुत जल्दी गर्म हो जाता है। जैसे ही पानी पूरा 90 डिग्री या 100 डिग्री जो भी इसका प्रीसेट टेम्परेचर है वहाँ तक गर्म हो जाएगा तो लाइट रेड कलर में चेंज हो जाएगी। और ये रेड लाइट ऑन हो गई है। रेड लाइट ऑन होते ही गीज़र ऑटो कट हो जाता है। अब ये पावर कंज्यूम नहीं करेगा। पानी देखते हैं कितना गर्म आता है इससे। नल को ऑन करते हैं। थोड़ी देर तो जो पाइप में पानी भरा हुआ है वो आएगा, जो कि ऑब्वियसली गर्म नहीं है। गीज़र वाला पानी जब आएगा तो आप देखिएगा। अभी तो ठंडा पानी है, थोड़ा सा पानी निकालना पड़ेगा जो गीज़र के आगे की लाइन का पानी है। ये गीज़र से पानी आना शुरू हो गया है। अभी आप देख सकेंगे कि पानी से धुआं भी दिखेगा। आप ध्यान दीजिए, पानी से धुआं निकलता हुआ आपको दिखाई दे रहा होगा। तो पानी काफ़ी गर्म हो गया है। इतना गर्म है कि अब मैं इसमें डायरेक्टली हाथ नहीं डाल सकता। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.